Hello friend, welcome back to Exam Select. मेरा नाम कुलदीप लोधी है और आज की वीडियो में हम कवर करेंगे chapter 4, जो कि है ज्योग्राफी क्लास 6 का chapter 4। सो जियोग्राफी का ये हमारा chapter 4 होने वाला है क्लास 6 का। लास्ट 3 लेक्चर मैंने पहले ही कंप्लीट कर दिए, chapter first, second, third and ये रहा आपका फोर्थ। फोर्थ चैप्टर में हमें पढ़ना है maps के बारे में। maps किस तरीके से हमें यूजफुल होते हैं, हमें कौन-कौन से मैप देखने को मिलते हैं, कितने टाइप के मैप होते हैं, किस तरीके से आपको मैप में डिटेल देखने को मिलती है और टाइप्स ऑफ थिंग देखेंगे, जैसे कि प्लान क्या होता है, स्केच क्या होता है, जो मैप होते हैं जैसे कि थेमेटिक मैप है तो ये क्या बताते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, जैसे कि कार्डियो क्या होता है, तो सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर, जिसमें कि हमें पढ़ना है maps के बारे में। यहाँ पे आप जो इमेज देख रहे हैं ये है आपका कंपास। कंपास क्या बताता है हमें, आगे हम पढ़ेंगे, लेकिन आप ऐसे सम, यहीं पे समझ लीजिए थोड़ा। कंपास क्या बताता है हमें, direction. Compass is used for direction. ये देखिए, ये रही आपकी नॉर्थ डायरेक्शन, ये है साउथ डायरेक्शन। जहाँ भी ये रेड वाली ये लाइन है ये पॉइंट करती है, उसका मतलब होता है कि ये है आपकी मेन डायरेक्शन यानी कि north direction. So compass is used for the direction, ये आपको याद रखना है। ये डिग्री दी हुई है, 45 डिग्री यहाँ पे होगा, 90 डिग्री यहाँ होगा, 135 ये है, इस तरीके से आपको देखने को मिलती हैं। सो कंपास किस लिए यूज होता है, डायरेक्शन देखने के लिए। ओके, लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, ग्लोब के बारे में। ग्लोब में हमने क्या पढ़ा था कि किस तरीके से हमें ग्लोब देखने को मिलता है, कहाँ पे हमें क्या चीज़ देखने को मिलती है, equator, tropic of Cancer, tropic of Capricorn, और जो फ्रिजिड जोन है, टोरेड जोन है, टेम्परेट जोन है, ये सारी चीज़ें हमने क्या किस में देखी थी, ये सारी चीज़ें हमने देखी थी ग्लोब में, और एडवांटेजेस भी देखे थे ग्लोब के। अब हम देखेंगे कि जो ग्लोब है उसके पास कुछ लिमिटेशंस हैं, यानी कि आप ऐसा नहीं है कि ग्लोब से सब चीज़ें समझ जाएंगे, सब चीज़ें देख लेंगे। अगर आपको मान लीजिए आप किसी शहर में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं, और आपको न्यू दिल्ली से जाना है हौज खास, तो आप कैसे जाएंगे? क्या ग्लोब देख के जाएंगे क्या? नहीं, आपको किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, मैप की। Without map you can not go from one place to another. So आपके पास मैप का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ग्लोब से आप सारी चीज़ें नहीं देख सकते। ग्लोब हाँ बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ग्लोब अगर आप किसी कंट्री को, किसी कॉन्टिनेंट को, किसी ओशियन को अगर आप एज आ होल देखना चाहते हो कि यहाँ पे हमको किस तरीके से चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो इस टाइम पे आपको ग्लोब बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। A globe can be useful when we want to study the earth as a whole. यही हमने देखा कि अर्थ को अगर आपको देखना हो, अगर आपको कंट्री को देखना हो, कॉन्टिनेंट को देखना हो, तो एज अ होल आप you can use globe, because globe is very useful when you want to study the earth, the country, continent. So ये आपको याद रखना है कि ग्लोब से क्या लिमिटेशन देखने को मिलती हैं हमें। What when we want to study only a part of the earth, यानी कि जैसे कि आप दिल्ली एक सिटी है, मुंबई एक सिटी है, तो इन सिटियों के बारे में आप जब देखेंगे, इन सिटीज़ को देखेंगे, आप मान लीजिए आप देखना चाहते हैं कि वेस्टर्न घाट, तो ये सारे आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगे, ये मिलेंगे आपको मैप में। So as about our country, states, district, town and villages, it is little help. किसकी हमें ज़रूरत पड़ती है? मैप की। In such a situation we use maps. यहाँ पे आपकी डेफिनेशन रही है, मैप की डेफिनेशन आपको याद रखनी है। A map is representation और a drawing of the earth surface और a part of it drawn on a flat surface according to a scale. So what is called map? A map is a representation or drawing of the earth surface और a part of its drawn on a flat surface according to scale. इसका मतलब होता है कि हमें अर्थ के सरफेस पे जो चीज़ें देखने को मिलती हैं उनको हम ड्रॉ करते हैं मैप पर यूजिंग आ स्केल। स्केल बहुत ज़रूरी होती है मैप में, क्योंकि इसी से हमें पता चलता है कि जो हम चीज़ देख रहे हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस अगर हमें जाना है, या कोई यहाँ पे घर बना हुआ है, यहाँ पे तालाब है, तो इसकी डिस्टेंस क्या होगी, इनकी डिस्टेंस क्या होगी, इसके लिए हमें ज़रूरी होती है scale. So scale is very important in map. But it is impossible to flatten a round shape completely. लेकिन हमें मैप में एक चीज़ देखने को मिलती है कि जो भी राउंड शेप होते हैं उनको आप मैप में फ्लैट नहीं कर सकते, पूरी तरीके से आप फ्लैट नहीं कर सकते। It is impossible to flatten a round shape in map completely. So what are the usages of maps, let's see. क्या-क्या यूज होते हैं मैप के, ये हम देखते हैं। maps हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं, बहुत ज़्यादा कामों में यूजफुल होते हैं। जैसे कि कोई मैप हमें बताता है स्मॉल एरिया और कोई बताते हैं हमें फैक्ट। जैसे कोई मैप हमें बताता है कि एक छोटा एरिया में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, कुछ उसके फैक्ट बता देगा, और दूसरा जो मैप है वो क्या बताएगा हमें कि बहुत सारे फैक्ट हैं एज आ बिग बुक। जैसे कि आपको बुक में फैक्ट देखने को मिलते हैं, उसी तरीके से आपको एक मैप में भी फैक्ट देखने को मिल जाएंगे।
When many maps are put together we get an atlas. आपने अगर एटलस नहीं खरीदी है अभी तक तो आपको समझ में नहीं आया होगा, लेकिन जब भी आप एटलस खरीदते हैं तो आप देखेंगे कि हर एक पेज पे एक मैप देखने को मिलेगा। आपको पेज नंबर वन से लेकर फिफ्टी तक सारे आपको मैप टू सभी पेजों पर आपको मैप देखने को मिलेगा। सो, जब आप बहुत सारे maps को एक साथ रख देते हैं तो उसे क्या कहते हैं? एटलस। तो एटलस तभी नाम दिया गया है बुक को क्योंकि उसमें बहुत सारे मैप होते हैं और हर एक पेज पे आपको मैप देखने को मिलता है। तो when many maps are put together we get an atlas. So उसे हम एटलस कहते हैं जब भी हमें एक बुक में या कहीं भी आपको ज़्यादा मैप देखने को मिलते हैं। और जो एटलस होती हैं वो बहुत प्रकार की होती हैं, बहुत साइजेस की होती हैं। जैसे कि आपको साइजेस में अंतर देखने को मिलेगा, measurement drawn on the different scale. जैसे कि मान लीजिए अगर यहाँ पे कोई प्लेस है, आपको दिल्ली के बारे में बताया गया है एटलस में, और यहाँ पे कोई प्लेस है, यहाँ पे कोई प्लेस है, उसके बारे में डिस्टेंस है फाइव किलोमीटर और स्केल ली हुई है इसमें one centimetre equal to one kilometre. फिर आपको दूसरी जगह देखने को मिलेगा कि इतनी ही डिस्टेंस है फाइव किलोमीटर की, लेकिन जो स्केल ली हुई है वन सेंटीमीटर इक्वल टू आपको ली गई है पाँच सौ मीटर। तो ऐसा भी आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। सो एटलस बहुत सारे प्रकार की होती हैं, इनके साइज में भी अंतर आता है, कई छोटी होती हैं, बड़ी होती हैं, मेजरमेंट में भी आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। सो ये बात आपको याद रखनी है एटलस में। अगर आपसे पूछा जाए व्हाट इज कॉल्ड एटलस, तो आप लिखेंगे when many maps are put together it is called atlas. No confusion. चलिए आगे देखते हैं। मैप जो होते हैं वो हमें इंफॉर्मेशन देते हैं बहुत ज़्यादा ग्लोब से। जो मैप आपने देखे होंगे, इंडिया का मैप देखा होगा आपने, अपने स्टेट का मैप देखा होगा, तो उसमें आप क्या देखते हैं कि आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। आपको रोड देखने को मिलेंगी, रेलवे लाइन देखने को मिलेगी, आपको फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे, आपको जो वहाँ की कंडीशन है, जो क्लाइमेट है, उसकी कंडीशन देखने को मिलेगी, आपको प्लेन्स देखने को मिलेंगे, रिवर देखने को मिलेगी, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, आपको माउंटेन देखने तक को मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं मैप में। लेकिन अगर आप एज आ ग्लोब में देखें तो आपको क्या देखने को मिलेगा? आपको ओशियन देखने को मिलेंगे, कंट्री देखने को मिलेगी। और कंट्री में जो कंडीशन है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्लेट्यू एरिया है तो प्लेट्यू देखने को मिलेगा, प्लेन देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको ऐसे देखने को नहीं मिलेगा कि आपको रिवर देखने को मिल रही हैं, आपको माउंटेन देखने को, माउंटेन हालांकि बहुत बड़ी रेंज होती है तो वो दिख जा दिखाई देती हैं, माउंटेन देखने को नहीं मिलेंगे, आपको रिवर्स देखने को नहीं मिलेंगे, ओशियन तो आपको देखने को मिलेंगे, ओशियन तो आपको देखने को मिलते ही हैं। तो ये सारे डिफरेंस यहाँ पे आ जाते हैं। तो maps क्यों इम्पोर्टेंट होता है? क्योंकि यहाँ से हमको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती है जो कि हमें ग्लोब पर नहीं मिलती है।
और जो मैप होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि एक है उनमें से फिजिकल मैप, दूसरा है पॉलिटिकल मैप और एक है थीमेटिक मैप। सो तीन प्रकार के मैप आपको देखने को मिलेंगे, फिजिकल मैप, पॉलिटिकल मैप और थीमेटिक मैप। इन तीनों की डेफिनेशन याद करना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये डेफिनेशन आपसे कभी भी पूछी जा सकती है एग्जाम में, किसी भी एग्जाम में। अगर आप यूपीएससी की भी तैयारी कर रहे हैं, अगर आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं या पीएससी की भी तैयारी कर रहे हैं, तो आपसे ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं कि फिजिकल मैप क्या बताता है हमें, what do you know about physical map. तो आप आंसर क्या करेंगे, आप उस टाइम पे कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए आपको ये चीज़ें याद रखनी है कि जो मैप हमें नेचुरल फीचर के बारे में बताते हैं, नेचुरल फीचर क्या होते हैं, नेचुरल फीचर होते हैं जैसे कि इसे अभी मिटा लेते हैं। नेचुरल फीचर यानी कि जैसे कि रिवर्स, माउंटेन्स, यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे प्लेन्स, प्लेट्यूज, पॉन्ड्स। तो ये सारी चीज़ें आपको नेचुरली तौर पे देखने को मिलती हैं। नेचुरल फीचर क्या होते हैं अर्थ के, यही होते हैं river, mountain, plain, plateau, pond, और भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि आप सोचें कि इतने ही होते हैं, नहीं, और भी होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें कहाँ पे देखने को मिलती हैं, ये देखने को मिलती हैं हमें फिजिकल और रिलीफ मैप में। So map showing natural features of the earth such as the mountain, plateau, plain, rivers, oceans, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं फिजिकल और रिलीफ मैप में। तो ये आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। अब देखते हैं हम पॉलिटिकल मैप। पॉलिटिकल मैप में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। तो map showing cities, towns, villages and different countries and states of the world with their boundaries. जो इंटरनेशनल बाउंड्री होती है उनके साथ जो हमें अलग कंट्री स्टेट की जो बाउंड्री होती है उसमें हमें एक स्टेट दूसरे स्टेट से टच करने को मिलता है, एक स्टेट दूसरे स्टेट को टच हो रहा है, ये हमें देखने को मिलता है, कौन सा बॉर्डर कौन से स्टेट से लगा हुआ है। ये हमें किससे पता चलता है, पॉलिटिकल मैप। ये होते हैं पॉलिटिकल मैप, और इन्हें आप बहुत बार देख भी चुके होंगे पॉलिटिकल मैप। जब भी आप देखते होंगे कि कोई मैप में अगर हमें किसी सिटी के बारे में बताया गया है, किसी हमें स्टेट के बारे में बताया गया है, जैसे आप किसी स्टेट से बिलोंग करते होंगे तो आपने उस स्टेट का मैप देखा होगा। जैसे कि मैं एमपी से बिलोंग करता हूँ तो मुझे एमपी का जो मैप देखने को मिलता है उसमें मुझे देखने को मिलता है कि यहाँ पे जो बाउंड्री है, स्टेट बाउंड्री है, उससे यूपी लगा हुआ है, इधर छत्तीसगढ़ लगा हुआ है, महाराष्ट्र यहाँ लगा हुआ है, गुजरात लगा हुआ है, राजस्थान लगा हुआ है। तो ये ऐसे हमें स्टेट देखने को मिलते हैं, यहाँ पे डिफरेंट बाउंड्री देखने को मिलती है। ऐसे ही आपको टाउन देखने को मिलेंगे कि मध्य प्रदेश में कितने शहर हैं। अगर आप मध्य प्रदेश का एज आ होल मैप देखेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे सिटी के नाम लिखे हुए हैं, शिवपुरी, ग्वालियर, भोपाल, होशंगाबाद, इंदौर, ये सारी आपको देखने को मिलते हैं पॉलिटिकल मैप में। सो, ये आपका किसी भी स्टेट के लिए हो सकता है, ये विलेज के लिए भी हो सकता है, सिटी के लिए भी हो सकता है, कंट्री के लिए भी ये हो सकता है। सो पॉलिटिकल मैप किस चीज़ में यूजफुल होते हैं? ये होते हैं जब भी आप किसी country, state, city, village, town किसी भी चीज़ को आप देखते हैं इनमें से, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं पॉलिटिकल मैप। अब देखते हैं हम थीमेटिक मैप। थीमेटिक मैप आपको किस तरीके से यूजफुल हो। थीमेटिक मैप में आपको एक अलग तरीके से इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी, जैसे कि रोड्स देखने को मिलेंगे, ये इसमें आपको फोकस मिलेगा स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन के बारे में जो बिल्कुल सेम टू सेम रहेंगी, जैसे कि रोड हैं आपको देखने को मिलेंगे, maps हैं, रेनफॉल मैप है, किस तरीके से अगर आपका एरिया है, कोई आपका एरिया है, जैसे मान लीजिए स्टेट है, आपका एमपी स्टेट है, मध्य प्रदेश है या यूपी है, तो किस तरीके से आपके स्टेट में बारिश होती है, ये हमें देखने को मिलता है थीमेटिक मैप से। हमें मैप बताता है कि कितने एरिए में, कौन से स्टेट में जंगल है, यानी कि मैप में आप देख सकते हैं कि अगर कोई एरिया आप देख रहे हैं तो वहाँ पे आपको कहाँ कहाँ जंगल देखने को मिलता है और कितना जंगल देखने को मिलता है, इंडस्ट्रीज आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलती हैं, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी थीमेटिक मैप में। सो, इस पे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि थीमेटिक मैप क्यों यूज किया जाता है, why we use thematic map, या what you can see in thematic maps, तो आप क्या आंसर करेंगे? आप आंसर करेंगे road maps, rainfall maps, maps showing distribution of forest, industries etcetera are known as thematic maps. तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं हमें थीमेटिक maps में। जब भी आप मैप को देखते हैं तो आपको तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। पहली कि एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक की डिस्टेंस कितनी है, तो डिस्टेंस आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है जब भी आप मैप देखते हैं। फिर अगर आप किसी डायरेक्शन में जा रहे हैं, जैसे मान लीजिए आप यहाँ जा रहे हैं या ऊपर की साइड जा रहे हैं, तो ये डायरेक्शन कौन सी है, डायरेक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मान लीजिए आपको जाना है नॉर्थ डायरेक्शन में, यहाँ पे जाना है, लेकिन आप चले गए ईस्ट डायरेक्शन में यहाँ, तो दिक्कत हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी, आपको पहुँचना कहीं था, पहुँच कहीं और गए। इसलिए हमें डायरेक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है मैप में। और तीसरी जो चीज़ होती है वो होती है सिंबल। सिंबल से क्या होता है, आपको बार-बार ज़रूरत नहीं पड़ती है किसी की मदद लेने की। आपको मैप में सिंबल दिखा दिए जाएंगे, जैसे कि कुछ आपको इस तरीके से मैप दिखेगा, एक सेकेंड, आपको कुछ इस तरीके से मैप देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है टेम्पल। अगर आपको तालाब देखने को मिलेगा तो कुछ इस तरीके से तालाब देखने को मिलेगा। तो ये सारे सिंबल आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं जब भी आप मैप को देखते हैं। तो three component of maps are very important. There are three components of map. One is distance, second is direction and third is symbol. So how many components are there of map? There are three components of map: distance, direction and symbol. So no confusion, कोई कंफ्यूजन तो होगी नहीं अभी यहाँ पे। चलिए अब आगे देखते हैं किस तरीके से हमें डिस्टेंस देखने को मिलती है। डिस्टेंस को आप किस तरीके से समझते हैं? अभी हमने कंपोनेंट ऑफ मैप देखे, डिस्टेंस, डायरेक्शन और सिंबल। अब हम तीनों को डिटेल में कवर करेंगे कि डिस्टेंस हमें किस तरीके से देखने को मिलती है, डायरेक्शन और सिंबल। सो डिस्टेंस आप किस तरीके से मेजर करते हैं मैप में, आप किस तरीके से मेजर करेंगे कि यहाँ पे जो प्लेस है और यहाँ पे जो प्लेस है इन दोनों के बीच की दूरी एक्चुअल में तो 10 किलोमीटर है और मैप में आपको देखने को मिल रही है कि केवल इतनी सी दूरी में ये 10 किलोमीटर हो गया। तो किस तरीके से आप इसको पहचानेंगे कि यहाँ पे अगर 10 किलोमीटर है तो ये डिस्टेंस एक्चुअल में आप किस तरीके से समझेंगे, किस तरीके से अगर आप ड्रॉ करने बैठ जाएं एक्चुअल में तो किस तरीके से करेंगे। ये तो आपको मैप में देखने को मिली और ये रियल में तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, इसीलिए हम यूज करते हैं डिस्टेंस के लिए स्केल। तो जब भी हमें किन्हीं दो प्लेस के बीच में अगर उसकी डिस्टेंस कवर करनी होती है, यानी कि डिस्टेंस को देखना होता है कि कितनी दूरी है इन दोनों के बीच, तो हमें ज़रूरत पड़ती है स्केल की। अब इस तरीके से मैप में जो स्केल है वो रिड्यूस की जाती है। अब आपको एक पेज में दस-दस किलोमीटर तो बना नहीं सकते ना लाइन, इसीलिए स्केल रिड्यूस की जाती है, छोटी कर दी जाती है, यानी कि 10 किलोमीटर को आपको 5 सेंटीमीटर ही दिखा दिया जाएगा मैप में। स्केल से रिडक्शन किया गया है वो इस तरीके से किया गया है कि जो डिस्टेंस है दो प्लेसेस के बीच वो रियल रहे, यानी कि अगर आप एक्चुअल में ड्रॉ करने जाएं डिस्टेंस को तो वो आपकी एक्चुअल में रियल निकले। आपको ऐसा ना हो कि यहाँ पे 10 किलोमीटर हो रहा है और आपने मैप बनाया, फिर आपने दोबारा से अगर मैप के हिसाब से आपने उसको मेजर किया तो पता चले कि वो 15 किलोमीटर हो गए। तो ऐसा ना हो, इसलिए हम यूज करते हैं स्केल। सो दो प्लेसेस के बीच जो एक्चुअल में डिस्टेंस है हमारी, एक्चुअल में यानी कि आप देखेंगे रियल में जो डिस्टेंस है वही मैप में भी रहे, इसके लिए हमें यूज करनी होती है scale. So scale is the ratio between the actual distance on the ground and the distance shown on the map. यानी कि जो स्केल हम लेते हैं वो कुछ इस तरीके से ली जाती है कि जो रेशियो है किसी एक प्लेस से दूसरे प्लेस का एक्चुअल डिस्टेंस है, जब भी आप ग्राउंड पे देखते हैं तो वही हमें डिस्टेंस देखने को मिले मैप पर। कुछ इस तरीके से हम स्केल लेते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे हम समझते हैं तो इससे काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी कि किस तरीके से हम स्केल लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपका यहाँ पे घर है और यहाँ पे स्कूल है आपका, तो इसकी जो एक्चुअल डिस्टेंस है, अगर आप रोज़ पैदल जा रहे हैं, अपनी साइकिल से जा रहे हैं, तो आप देखेंगे कि अगर आपके घर से स्कूल की दूरी है दस किलोमीटर, तो एक पेज की साइज़ कितनी होती है, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। अब जब इक्कीस सेंटीमीटर एक पेज की विड्थ है, यानी कि चौड़ाई है, इतनी चौड़ाई है, तो आप दस किलोमीटर की इस पर लाइन ड्रॉ कैसे करेंगे? दस किलोमीटर की लाइन तो ड्रॉ होगी नहीं। तो आप क्या करेंगे, तो हम कुछ इस तरीके से स्केल लेते हैं कि हमारी जो डिस्टेंस है वो एक्चुअल में सेम रहे। तो हम कुछ इस तरीके से स्केल लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पे लाइन ड्रॉ की घर से लेके, आपके घर से लेके स्कूल तक, तो ये दो सेंटीमीटर की लाइन है और दो सेंटीमीटर की लाइन है तो दस किलोमीटर कैसे बताएंगे हम? तो इसमें बताएंगे कि एक सेंटीमीटर इक्वल टू फाइव किलोमीटर। अगर एक सेंटीमीटर की लाइन हम ड्रॉ करते हैं मैप पर तो उसका मतलब है फाइव किलोमीटर। तो दो सेंटीमीटर की अगर लाइन ड्रॉ करते हैं तो उसका मतलब क्या है, दस किलोमीटर। सो यहाँ पे आपकी इस तरीके से एक्चुअल डिस्टेंस निकल कर आती है। अब आप ऐसे ही समझ कर जाएंगे और एक्चुअल में लाइन ड्रॉ करेंगे तो एक सेंटीमीटर यानी कि पाँच किलोमीटर। आप जब मेन लाइन ड्रॉ करने जाएंगे एक्चुअल में तो आप पाँच किलोमीटर कर देंगे, फिर दो सेंटीमीटर के लिए पाँच किलोमीटर कर देंगे, तो आपकी जो ये डिस्टेंस है और ये डिस्टेंस है वो सेम रहेगी। सो कुछ इस तरीके से हम स्केल का यूज करते हैं जिससे कि एक्चुअल डिस्टेंस जो आपकी ग्राउंड पर है वो बनी रहे। तो यहाँ से आपको कन्फ्यूजन दूर हो गई होगी। आप ऐसा नहीं है कि एक सेंटीमीटर इक्वल टू पाँच किलोमीटर ही लें। अगर मान लीजिए यहाँ पे आप एक सेंटीमीटर इक्वल टू एक किलोमीटर भी लेना चाहें तो ले सकते हैं। फिर आपको क्या करना होगा, यहाँ पे दस सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी होगी। दो सेंटीमीटर की जगह आप दस सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करेंगे। आप चाहें तो एक सेंटीमीटर इक्वल टू दो किलोमीटर की भी ले सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करेंगे। तो स्केल वेरी करती है, आप कोई भी स्केल ले सकते हैं। आप चाहें तो one centimetre equal to two kilometre की भी स्केल ले सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो अब क्या करना होगा, आपको पाँच सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी होगी। क्यों करनी होगी? क्योंकि पाँच सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर यानी कि दो किलोमीटर, तो ये हो जाएगा आपका दस किलोमीटर। यानी कि जो भी आपकी डिस्टेंस है और जो आप स्केल ले रहे हैं उससे आपको डिवाइड कर देना है। दस किलोमीटर एक्चुअल डिस्टेंस है, one centimetre equal to two kilometre आप ले रहे हो तो आपको कितने सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, पाँच सेंटीमीटर की। अगर आप पाँच किलोमीटर ले रहे हैं एक सेंटीमीटर इक्वल टू, तो आपको कितने सेंटीमीटर लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, टू किलोमीटर। सो आपको कन्फ्यूजन दूर हो गई होगी कि किस तरीके से हम स्केल लेते हैं, किस तरीके से हम मैप पर स्केल शो करते हैं। अगर इसके बाद भी आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो आप एक बार फिर से इस वीडियो को देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। और आप मुझे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, आप मुझे क्वेश्चन कीजिए अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है, मैं आपकी वो कन्फ्यूजन दूर कर दूंगा। सो ये रही कि हम किस तरीके से स्केल देखते हैं, किस तरीके से हम डिस्टेंस मेजर करते हैं एक्चुअल में और मैप पर। अब हमने स्केल के बारे में तो देखा कि किस तरीके से हमें स्केल देखने को मिलती हैं, लेकिन जो स्केल होती हैं मैप में हमें दो टाइप की देखने को मिलती हैं। एक होती है स्मॉल स्केल और दूसरी होती है लार्ज स्केल। ये मैप में क्यों यूज की जाती हैं लार्ज स्केल और स्केल स्केल का यूज क्या है मैप में? अब जो मैप में हम यूज करते हैं लार्ज स्केल मैप आप देखेंगे, कहीं पे आप देखेंगे स्मॉल स्केल मैप, तो दो टाइप के आपको मैप देखने को मिलेंगे, लार्ज स्केल मैप और सॉरी स्मॉल स्केल मैप और लार्ज स्केल मैप। इनका मतलब क्या है तो ये देखते हैं हम। जब भी आप किन्हीं दो प्लेस के बीच की जो डिस्टेंस मेजर करते हैं तो आपको स्केल की ज़रूरत पड़ती है, तो हमने देख लिया, लेकिन कौन सी स्केल की ज़रूरत कब पड़ेगी ये हम देखते हैं। जैसे कि स्मॉल स्केल की आपको कब ज़रूरत पड़ेगी, लार्ज स्केल की आपको कब ज़रूरत पड़ेगी, तो ये हम देखते हैं। जब भी आप देखेंगे कि जो लार्ज एरिया है, लार्ज एरिया यानी कि कंट्री का अगर आप मैप देख रहे हैं, अगर आप कॉन्टिनेंट का मैप देख रहे हैं, तो आप क्या करेंगे इस टाइम में, आप करेंगे स्मॉल स्केल का यूज। स्मॉल स्केल मतलब कि जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पे कॉन्टिनेंट बनाया, मान लीजिए आपने यहाँ पे इंडिया का मैप बनाया, और आप हालांकि बहुत ज़्यादा रफ मैप बना दिया है मैंने, इंडिया का मैप बनाया आपने, और यहाँ पे आपको डिस्टेंस इतनी आप कवर नहीं कर सकते, बहुत लंबी डिस्टेंस हो गई, तो आपको मैप में क्या करना होगा, आपको स्मॉल स्केल लेनी पड़ेगी। जैसे कि आप पाँच सेंटीमीटर मैप में शो करेंगे और पाँच सेंटीमीटर का मतलब क्या होगा कि आप 500 किलोमीटर की बात कर रहे हैं, पाँच सेंटीमीटर यानी कि 500 किलोमीटर। तो तभी आप देख पाएंगे कि आपका जो मैप है वो पूरी तरीके से कवर हो रहा है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, थोड़ी बड़ी स्केल ले लेंगे, तो आपका जो भी मैप है वो कवर ही नहीं होगा, पेज में आएगा ही नहीं, आपको बहुत सारे पेज लग जाएंगे। आपका जो मैप है वो आधा पेज पे इतना आएगा, फिर दूसरे पेज पे इतना आएगा, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। इसीलिए हम बहुत छोटी स्केल लेते हैं जब भी कंट्री कॉन्टिनेंट को एज आ होल देखते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, जो हमारी एक्चुअल में डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा होती है। मान लीजिए हज़ार किलोमीटर एक्चुअल में डिस्टेंस, और जो हमारी पेज पर डिस्टेंस है, जो मैप में डिस्टेंस है वो है दस सेंटीमीटर या पाँच सेंटीमीटर। या कभी-कभी क्या होता है, कॉन्टिनेंट जब देखते हैं तो एक सेंटीमीटर इक्वल टू पाँच किलोमीटर भी, सॉरी पाँच सौ किलोमीटर भी लिया होता है। तो इतना बड़ा भी देखने को हमें डिफरेंस मिल जाता है। स्केल ऐसे भी ली जाती है कि एक सेंटीमीटर इक्वल टू पाँच सौ किलोमीटर।
तो आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि किस तरीके से हम स्मॉल स्केल का यूज करते हैं, किस तरीके से हम स्मॉल स्केल मैप को देखते हैं। सो, अगर आपसे पूछा जाए कि स्मॉल स्केल मैप क्या होती है तो आप क्या लिखेंगे? When large areas like continent और countries are to be shown on paper we use small scale. अब आप इसमें एक एग्जाम्पल भी दे देना कि for example 5 kilometre on the map shows 500 kilometre on the ground, sorry 5 centimetre on the map shows 500 kilometre on the ground, it is called small scale map. So यहाँ पे आपकी डेफिनेशन हो गई स्मॉल स्केल मैप की। अब किस तरीके से हम लार्ज स्केल को यूज करते हैं ये देख लेते हैं। जब भी आप देखेंगे कि कोई सिटी है, कोई टाउन है, उसको आपको मैप पर शो करना है। मान लीजिए आप दिल्ली, दिल्ली यानी कि हमारी कैपिटल को आपको मैप पर शो करना है, तो किस तरीके से करेंगे? इसमें आपको क्या करना होगा, स्केल थोड़ी बड़ी लेनी होगी जिससे कि आप हर एक चीज़ को कवर कर पाएँ जो कि दिल्ली में देखने को मिलती है। यहाँ पे आप स्केल ले लीजिए 5 सेंटीमीटर इक्वल टू 500 मीटर। आप अगर अपने शहर का ले रहे हैं वो बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ले सकते हैं 10 सेंटीमीटर इक्वल टू 500 मीटर। तो इस तरीके से आप स्केल लेते हैं। इससे क्या होगा कि आपका जो घर से लेकर स्कूल का रास्ता है या हॉस्पिटल का रास्ता है, तो आप देखेंगे कि एक्चुअल में इसकी डिस्टेंस है 2 किलोमीटर, और आपने अगर स्केल ली हुई है 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 500 मीटर, तो आपको कितनी बार कितने सेंटीमीटर लाइन की ड्रॉ करनी है, आपको करनी है 4 सेंटीमीटर। 4 सेंटीमीटर अगर आप मैप पे ड्रॉ करेंगे तो आप घर से स्कूल पहुंच जाएंगे, क्योंकि 4 सेंटीमीटर रियल में एक्चुअल में कितनी है 2 किलोमीटर, क्योंकि हमने स्केल ली हुई है 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 500 मीटर। और हमने ये निकाला कैसे कि अगर 2 किलोमीटर एक्चुअल में है तो 4 सेंटीमीटर हमें लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। ये हमने निकाला 2 किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, 2000 मीटर। 2000 मीटर में हम डिवाइड कर देंगे 500 मीटर का, 0 से 0 कट हो गए और 5 से 4 बार ये डिवाइड हो गया, तो हमें 4 सेंटीमीटर की स्केल लेनी है अगर हम 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 500 मीटर लेते हैं तो। सो, कोई कंफ्यूजन नहीं, सिंपल है। जैसे कि स्मॉल स्केल मैप था वो वैसा ही है, बस इसमें स्केल थोड़ी बड़ी थी, इसमें छोटी है। छोटी का मतलब क्या है, यानी कि हम 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 500 किलोमीटर दिखा रहे हैं, तो कंफ्यूजन तो होगी नहीं, दोनों सेम ही है। यहाँ पे हम यूज कर रहे थे स्मॉल स्केल, यानी कि 5 सेंटीमीटर में हम बता रहे थे, बहुत कम सेंटीमीटर में हम बहुत ज़्यादा डिस्टेंस बता रहे थे, 500 किलोमीटर बता रहे थे।
और यहाँ पे अगर हम बताएंगे तो पाँच सेंटीमीटर इक्वल टू हम बताएंगे पाँच किलोमीटर या दस किलोमीटर। तो ये अंतर देखिए, पाँच सेंटीमीटर इक्वल टू पाँच सौ किलोमीटर, बहुत बड़ा हमने नंबर ले लिया। और यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर इक्वल टू पाँच किलोमीटर यानी कि बहुत छोटा, मतलब ऑलमोस्ट आपको बहुत ज़्यादा डिटेल देखने को मिलेगी। ये हो गया आपका लार्ज स्केल मैप और ये हो गया small scale map. So no confusion. अगर आपसे पूछा जाए कि लार्ज स्केल मैप हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देता है या स्मॉल स्केल मैप, तो आप बताइए कौन सा स्केल मैप हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देगा? वही देगा जिसमें कि हमने जो डिस्टेंस है वो कम रखी हुई है। एक्चुअल में जो डिस्टेंस है उसका हमने रेशियो कम रखा हुआ है मैप के रेशियो से, वन सेंटीमीटर यानी कि पाँच सौ मीटर। और वहीं पे अगर हम ले लेते one centimetre equal to hundred kilometre, तो आपको इसमें कम इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, जबकि इसमें बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। और ये कौन सा था हमारा लार्ज स्केल मैप। तो जब भी आप देखेंगे कि लार्ज स्केल मैप हमें ज़्यादा में इन्फॉर्मेशन देता है, जो कि छोटा स्केल मैप हमें नहीं देता। तो it is important that large scale maps give more information than the small scale maps. So ये आपका कवर हुआ कि लार्ज स्केल मैप क्या होती है, स्मॉल स्केल मैप क्या होती है। ठीक है, कोई कंफ्यूजन तो होगी नहीं, बहुत आसानी से हम समझते जा रहे हैं। तो ये आपको याद रखना है कि किस तरीके से हम स्मॉल स्केल मैप और लार्ज स्केल मैप को देखते हैं। अब देखते हैं डायरेक्शन। जो थ्री कंपोनेंट थे हमारे, पहला था डिस्टेंस, दूसरा था डायरेक्शन और तीसरा क्या है, सिंबल। तो ये हमने कवर कर लिया। अब देखते हैं डायरेक्शन। तो चलिए अब देखते हैं डायरेक्शन के बारे में, किस तरीके से हम डायरेक्शन देखते हैं मैप में। यहाँ पे आप, अगर आपको देखने को मिलता है कोई मैप बना हुआ है तो आप किस तरीके से देखेंगे कि ये डायरेक्शन कौन सी है, ये कौन सी है, ये कौन सी है। तो जब भी आपको मैप में डायरेक्शन देखने को मिलेगी वो एक लेटर से डिनोट की जाएगी, एक ही डिस्टेंस आपको, एक ही डायरेक्शन आपको डिनोट की जाएगी, जैसे कि नॉर्थ, जो कि अपर राइट हैंड कॉर्नर पे आपको देखने को मिलेगी। ये आपका अपर राइट हैंड कॉर्नर है, यहाँ पे आपको नॉर्थ डायरेक्शन देखने को मिलेगी। ये एरो क्या बताता है कि ये जो डायरेक्शन है ऐसे आपको देखने को मिलेगी, ये डायरेक्शन नॉर्थ है। तो इससे क्या मतलब है कि जो अपर साइड है वो नॉर्थ है, ये नॉर्थ लाइन है। तो ये हमें देखने को मिलती है डायरेक्शन में। अब किस तरीके से हम फाइंड आउट करेंगे कि नॉर्थ डायरेक्शन कहाँ पे है, ईस्ट कहाँ पे है, वेस्ट कहाँ पे है, साउथ कहाँ पे है, तो ये हम देखते हैं कि किस तरीके से हमें देखने को मिलती हैं। डायरेक्शन कितने प्रकार की होती हैं? डायरेक्शन होती है चार प्रकार की, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ। ये आपको इस तरीके से डायरेक्शन देखने को मिलती हैं, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। यहाँ पे आप देखिए एक गांव का मैप है, कौन से गांव का मैप है ये हम देखते हैं।
ये नाम नहीं दिया गया है कौन से गांव का है, लेकिन ये अगर आपको मैप देखने को ऐसा कोई मिलता है तो इस तरीके के मैप में आप डायरेक्शन किस तरीके से देखेंगे। यहाँ पे देखिए आप, ये लाइन बनी हुई है, टॉप राइट हैंड पे आपको एक हर एक मैप में लाइन देखने को मिलेगी जो कि बताती है कि जो डायरेक्शन है अपर साइड की, ये टॉप की जो डायरेक्शन है वो क्या है, तो ये है नॉर्थ। तो आपको नॉर्थ में क्या देखने को मिलता है, कम्युनिटी सेंटर देखने को मिल रहा है, प्ले ग्राउंड देखने को मिल रहा है, पीओ देखने को मिल रहा है, यहाँ पे पेड़ भी लगा हुआ है। साउथ में आपको घर देखने को मिल रहे हैं, विकास के, शीला के, करीम का घर बना हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे और कैट देखने को मिल रहा है आपको। और आपको ईस्ट में देखने को मिल रहा है स्कूल, आपको वेस्ट में देखने को मिल रहा है शॉप। तो साउथ में आपको हाउस देखने को मिल रहा है, वेस्ट में शॉप, यहाँ पे स्कूल देखने को मिल रहा है, कम्युनिटी सेंटर आपको नॉर्थ में देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से हमें मैप में चीज़ें शो की जाती हैं। अब यहाँ पे स्केल आप देखिए, यहाँ पे स्केल ली गई है, तो कुछ इस तरीके से स्केल ली गई है कि one centimetre equal to ten metre, one centimetre equal to ten metre, यानी कि जो आप यहाँ पे देखिए ये स्केल दिख रही है one centimetre equal to ten metre. इसका मतलब कैसे आप देखेंगे, जो विकास का घर है ये पचास सेंटीमीटर पे है, जो विकास का घर है उससे जो दूरी है शीला के घर की वो कितनी है, दस मीटर। पचास से चालीस मीटर यहाँ पे हो रहा है तो कितना हो गया, दस मीटर, दस मीटर की डिस्टेंस हुई ना। और ये यहाँ पे स्केल में क्या लिया गया है, मैप में क्या लिया गया है, वन सेंटीमीटर, यानी कि मैप में इसकी दूरी है वन सेंटीमीटर और एक्चुअल में डिस्टेंस क्या है, दस मीटर। तो देखिए वन सेंटीमीटर इक्वल टू दस मीटर, इस तरीके से आपको देखने को मिलती हैं। मैप में तो बहुत पास दिया हुआ है, लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखेंगे तो थोड़ा दूर देखने को मिलेगा आपको, इसमें दस मीटर की डिस्टेंस तो देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से हम चीज़ें देखते हैं मैप में, कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी आपको। तो चलिए आगे देखते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि कार्डिनल पॉइंट क्या होते हैं, कार्डिनल पॉइंट क्या होते हैं, तो ये कुछ नहीं होते, ये डायरेक्शन होती हैं। अगर नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट ये डायरेक्शन है तो इन्हीं को कहा जाता है कार्डिनल पॉइंट। नॉर्थ एक कार्डिनल पॉइंट है, ईस्ट कार्डिनल पॉइंट है, साउथ कार्डिनल पॉइंट है, वेस्ट कार्डिनल पॉइंट है। तो कार्डिनल पॉइंट क्या होते हैं? Cardinal point is nothing but direction. So north, north east, east, south east, south, south west, west और नॉर्थ वेस्ट, ये हो गई कार्डिनल पॉइंट। अब यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान से देखिए कि किस तरीके से आपको चार डायरेक्शन तो देखने को मिलती हैं, जैसे कि आपको देखने को मिलेगी नॉर्थ साउथ, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। लेकिन जो चार और हैं, जो चार इंटरमीडिएट डायरेक्शन होती हैं, जैसे कि नॉर्थ ईस्ट है, तो ये किस तरीके से ली गई हैं आप ये देखिए। यहाँ पे नॉर्थ है, ये नॉर्थ है और ये ईस्ट है, तो ये हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट। जो ये लेटर है नॉर्थ और जो साउथ है ये पहले आते हैं, ईस्ट और वेस्ट बाद में आते हैं। तो नॉर्थ पहले आया, ईस्ट बाद में आया, तो नॉर्थ ईस्ट हो गया। ऐसे ही आप देखेंगे ये अब साउथ में चले गए हम, तो यहाँ पे साउथ पहले आएगा और ईस्ट बाद में आएगा। यहाँ पे नॉर्थ में हैं हम और वेस्ट की तरफ चले गए तो नॉर्थ वेस्ट, ऐसे ही साउथ में चले गए तो साउथ वेस्ट। तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, दो नॉर्थ होती हैं, नॉर्थ नॉर्थ दो होंगी, वेस्ट वेस्ट दो होंगी, साउथ साउथ दो होंगी और ईस्ट ईस्ट दो होंगी, यानी कि सब दो दो बार होंगी अगर आप इंटरमीडिएट डायरेक्शन देखते हैं तो। सो नो कन्फ्यूजन, आपको north west, south west, south east और नॉर्थ ईस्ट इस तरीके से इंटरमीडिएट डायरेक्शन देखने को मिलती हैं और इन्हें ही कहते हैं हम कार्डिनल डायरेक्शंस और कार्डिनल पॉइंट्स। अगर आपसे पूछा जाए कार्डिनल पॉइंट्स क्या होते हैं, सो कार्डिनल पॉइंट्स को आप कैसे डिफाइन करेंगे? आप डिफाइन करेंगे the directions of north, south, east and west are called cardinal direction. They have four intermediate directions that are called north east, south east, south west and north west. So इस तरीके से आपको कार्डिनल पॉइंट्स डिफाइन करने हैं अगर आपसे पूछा जाए तो। अब यहाँ पे हमें क्वेश्चन पूछा गया है, ये जो find out following direction from the figure, यहाँ पे हमें क्या क्या बताना है। पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि डायरेक्शन बताओ कम्युनिटी सेंटर की। अब कम्युनिटी सेंटर हमें कहाँ पे देखने को मिल रहा था, कम्युनिटी सेंटर की डायरेक्शन बतानी है हमें और प्ले ग्राउंड की डायरेक्शन बतानी है हमें विकास के घर से। तो यहाँ पे देखिए विकास के घर से हमें कम्युनिटी सेंटर और प्ले ग्राउंड की डायरेक्शन बतानी है। विकास का घर कौन सा है, ये है विकास का घर, यहाँ पे ये विकास का घर है। और कम्युनिटी सेंटर की डायरेक्शन क्या है विकास के घर से, ये है नॉर्थ। ये कहाँ पे है, नॉर्थ में। और प्ले ग्राउंड कहाँ पे है, ये है इस डायरेक्शन में, यानी कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में। सो कम्युनिटी सेंटर है विकास के घर के नॉर्थ में और प्ले ग्राउंड है नॉर्थ ईस्ट में। इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी किस तरीके से देखते हैं हम। ये होता है नॉर्थ, क्योंकि जो हमें यहाँ पे डायरेक्शन देखने को मिल रही है अपर साइड में क्या है नॉर्थ, और ये जो हम इंटरमीडिएट डायरेक्शन देखते हैं ये होगी हमारी नॉर्थ ईस्ट। फिर अगला क्वेश्चन है कि हमें बताना है direction of school from shop, दुकान से स्कूल की कौन सी डायरेक्शन है। यहाँ पे हमें शॉप कहाँ पे देखने को मिलती है, यहाँ पे शॉप देखने को मिलती है, ये है शॉप और स्कूल है यहाँ पे, तो इसकी डायरेक्शन क्या है, शॉप से स्कूल की डायरेक्शन है ईस्ट, ईस्ट साइड में हमें देखने को मिलता है स्कूल। तो इस तरीके से हम डायरेक्शन देखते हैं मैप में, नो कन्फ्यूजन। तो चलिए अब आगे देखते हैं, आगे हमें क्या पढ़ना है, सिंबल। अब हमें लास्ट कंपोनेंट कवर करना है जो कि है सिंबल।
मैप का लास्ट कंपोनेंट सिंबल कवर करना है। डिस्टेंस और डायरेक्शन कवर कर चुके हैं हम। सो, सिंबल को आप किस तरीके से देखते हैं? सिंबल पहले तो आप ये समझिए कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं मैप के, क्योंकि सिंबल से ही हमें पता चलता है कि यहाँ से रोड निकली है, यहाँ से रेलवे लाइन क्रॉस की है, और यहाँ पे आपको पॉन्ड देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको टेंपल देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको हॉस्पिटल देखने को मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें हमें पता चलती हैं सिंबल से। यहाँ पे कोई पेड़ लगे हुए हैं, ज़्यादा लगे हुए हैं तो जंगल हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें सिंबल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं किसी भी चीज़ को बताने के लिए। So it is the third important component of map. Symbol is the third important component of map because with the help of symbol we can see anything. We need not to ask anyone about any places. So इससे क्या होता है कि अगर हमें कोई सिंबल दिया हुआ है कि यहाँ पे तालाब है और आप मैप देख रहे हैं कि यहाँ पे तालाब है, तो हमें किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि यहाँ पे क्या है, ये यहाँ पे तालाब है, हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम अगर हम मैप में देख रहे हैं तो हमें पता है कि यहाँ पे पॉन्ड है, यहाँ पे अगर टेंपल है तो हमें पूछना क्यों है फिर? अगर यहाँ पे टेंपल है तो हम पूछेंगे क्यों, यहाँ पे मैप में देखेंगे और पहुँच जाएंगे। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं मैप में। हमें सिंबल्स की ज़रूरत क्यों पड़ती है maps में? इसलिए पड़ती है क्योंकि जो आप देखेंगे कि कहीं पे आपको बिल्डिंग देखने को मिल रही है, कहीं आपको टेम्पल देखने को मिल रहे हैं, तो ये आकार में कितने भी बड़े हो सकते हैं, कोई बिल्डिंग छोटी होगी, कोई बड़ी होगी, तो इनका एक्चुअल तो हम बना नहीं सकते डायग्राम कि इसका एक्चुअल डायग्राम बना दें पेज पे, नहीं। इसके लिए हम क्या यूज करते हैं, सिंबल। इससे क्या होता है कि हमें एक्चुअल में ड्रॉ नहीं करनी पड़ती कि बिल्डिंग कितनी बड़ी है, डिफरेंट फीचर हमें ड्रॉ नहीं करने पड़ते, जैसे कि रोड कितना लंबा है, हम एक छोटी सी लाइन ड्रॉ कर देंगे, एक छोटा सा मंदिर बना देंगे। तो ये शो करने के लिए होता है कि यहाँ पे आपको ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। और सिंबल से क्या होता है कि हमें बहुत ज़्यादा लॉट्स ऑफ इंफॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है। कहाँ पे? लिमिटेड स्पेस में। अगर आप बस इतना सा छोटा सा मैप बना रहे हैं, उसमें आप सिंबल अच्छे से अगर बनाते हैं, जो जो चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे क्या देखा था कि हमने जो गांव का एक नक्शा देखा था, तो उसमें देखिए आप यहाँ पे कितने ज़्यादा सिंबल देखने को मिल रहे हैं, हमें ट्री देखने को मिल रहा है, वेल देखने को मिल रहा है, यहाँ पे घास देखने को मिल रहा है, ये पेड़ देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे आपको कितने अच्छे तरीके से सिंबल यूज किए गए। तो इससे क्या होता है कि हमें अब ये पूछना नहीं पड़ा, यहाँ पे कहीं नहीं लिखा हुआ कि ये पेड़ है या ये पेड़ है, यहाँ पे हाँ लिखा हुआ है लेकिन ज़रूरत नहीं है। कहीं कहीं आपको ये तो आपको समझाने के लिए लिखा हुआ है, अदरवाइज लिखा हुआ नहीं मिलेगा। ये अगर ट्री बना हुआ है तो आपको खुद समझना है कि ये एक पेड़ है। हाँ, अब आप पेड़ तो आपने देखे ही होंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये पेड़ है। मंदिर आपको समझ जाएंगे। और कुछ आपको याद करने पड़ते हैं कि सिंबल एक बार आप देख लेंगे कि ये सिंबल ऐसे बनाया जाता है, इसके लिए बनाया जाता है, फिर आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होती।
अब आप देखेंगे कि जो कंट्रीज़ हैं, जो इंटरनेशनल, जैसे आप कॉन्टिनेंट का देख लीजिए, कॉन्टिनेंट का अगर आप मैप बनाते हैं तो आपको देखने को मिलेंगे डिफरेंट कंट्रीज़। अगर आप वर्ल्ड का मैप बनाते हैं तो आपको देखने को मिलेंगी बहुत सारी कंट्रीज़। तो वो किस तरीके से सिंबल को यूज करती हैं, ऐसा ना हो कि यहाँ पे मंदिर के लिए कुछ इस तरीके का बनाया जा रहा है और यहाँ पे जो सिंबल है वो मंदिर का गोल बना दिया जा रहा है। तो इतना डिफरेंस से आप कैसे समझेंगे कि क्या है। इसके लिए हम यूज करते हैं कन्वेंशनल सिंबल। कन्वेंशनल सिंबल का मतलब क्या होता है, ये सिंबल आपको वर्ल्ड वाइड देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि इसे हम ही मानेंगे, इंटरनेशनली भी ये सिंबल आपको देखने को मिलेंगे। और ये कौन-कौन से होते हैं, maps that have a universal language that can be understood by all. Maps क्या होते हैं, एक यूनिवर्सल लैंग्वेज होती है जो कि सभी के द्वारा समझी जा सकती है। There is an international agreement regarding the use of these symbol. There is an international agreement regarding the use of these symbol. कौन से सिंबल देखने को मिलेंगे आपको? आपको देखने को मिलेंगे broad gauge, metre gauge, railway station, metalled, जो कि आपको रोड, रेलवे लाइन, बाउंड्री, ये आपको जो चीज़ें देखने को मिलती हैं ये आपको इंटरनेशनली भी सेम देखने को मिलेंगी। ऐसा नहीं है कि हमारी कंट्री में आपको अलग तरीके से देखने को मिले और USA, UK, Japan, North Korea इनमें आपको अलग से देखने को मिले, नहीं, आपको हर जगह सेम ही देखने को मिलेगा। अगर रिवर कुछ इस तरीके से बताई गई है तो आपको इंटरनेशनली भी ये ऐसी ही दिखाई देगी। पॉन्ड अगर आपको ऐसे बताया गया है तो इस तरीके से ही आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। ये आपको चर्च देखने को मिलेगा, ये टेम्पल है, ये मॉस्क है और ये छतरी है। तो आपको इनमें ज़रूर डिफरेंस देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि मॉस्क और चर्च एक ही हो या मंदिर और चर्च एक ही हो। इनमें आपको अगर ऐसा सिंबल दिखता है तो टेम्पल है, ये दिखता है तो चर्च है। फिर आपको पोस्ट ऑफिस यानी कि पीओ देखो, पीओ देखने को मिलेगा, जैसे कि हमें विलेज के मैप में देखने को मिला था। इस तरीके से हमें चीज़ें देखने को मिलती हैं। ये देखिए ट्रीज, हमें मैप में क्या देखा था हमने विलेज के मैप में कि जहाँ पे ऑर्केड्स लिखा था, यहाँ पे अगर ऑर्केड्स लिखा था साइड में, बिल्कुल साइड में साउथ ईस्ट में देखने को मिला था, तो वो क्या था, वो पेड़ थे और ग्रास देखने को मिली थी जहाँ पे प्ले ग्राउंड लिखा हुआ था। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं इंटरनेशनली जो सेम होती हैं। ये आपकी सेम रहेंगी, railway line, roads, boundary, river, temple, church, well, post office, trees, grass, canal, bridge, ये आपको इंटरनेशनली मैप में भी सेम देखने को मिलेंगी। तो अब क्या होता है, जो सिंबल होते हैं यहाँ पे आप देखेंगे ब्लू कलर यूज किया गया है, यहाँ पे रेड किया गया है, यहाँ पे ग्रीन किया गया है। तो ये किस तरीके से यूज करते हैं कलर। कलर को यूज करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिससे कि हम आसानी से समझ सकते हैं कि ये कौन सी बॉडी है। जैसे कि ब्लू यूज किया जाता है वाटर बॉडी के लिए, अब आपको रिवर में भी वही कलर देखने को मिलेगा, पॉन्ड में भी देखने को मिलेगा, और अगर आप ओशियन देखते हैं तो उसमें भी सेम कलर देखने को मिलेगा।
तो इससे आप क्या समझे, यहाँ पे भी वाटर है, यहाँ पे भी वाटर है और यहाँ पे भी वाटर है। सो, आपको देखने को मिलेगा कि हर जगह पे वाटर है, लेकिन साइज अगर अलग अलग है तो ये अलग अलग चीज़ें देखने को आपको मिलेंगी। जैसे कि ये रिवर है लेकिन इसमें वाटर है, ये पॉन्ड है हालांकि यहाँ पे भी वाटर है, ये ओशियन है हालांकि यहाँ पे भी वाटर है। तो वाटर तो है लेकिन साइज अलग अलग है, उस हिसाब से ये चीज़ें अलग अलग हैं। ब्राउन फॉर माउंटेन, अब जो माउंटेन है उनका कलर ब्राउन होता है, जिससे कि हमें पता चल जाए कि ये माउंटेन्स हैं। येलो फॉर प्लेट्यू, येलो किया जाता है प्लेट्यू के लिए, और green is used for plants. यहाँ पे आप देख रहे हैं ट्रीज और प्लांट्स ग्रीन कलर के होते हैं, and green is used for plains. अब जो प्लेन्स होते हैं उनके लिए हम करते हैं ग्रीन। तो इस तरीके से हम यूज करते हैं कलर्स का, जिससे कि आपको भी आसानी हो और अगर आप किसी और को खुद का मैप बना के देते हैं तो उसको भी आसानी हो समझने के लिए। अब यहाँ पे आप देखिए ये सुंदरपुर गांव है, ये सुंदरपुर गांव है और इसका सराउंडिंग एरिया आप देखिए यहाँ पे क्या-क्या देखने को मिलता है। स्कूल येलो कलर से बताया गया है, ट्रीज ग्रीन है, यहाँ पे आपको माउंटेन देखने को मिल रहा है जो कि ब्राउन कलर में है, ये वाटर बॉडी है, यहाँ पे टैंक देखने को मिल रहा है, ये रिवर है, ये टेम्पल है, ये नॉर्थ डायरेक्शन आपको इस तरीके से बताई गई है, ये चर्च देखने को मिलती है, ये आपको पीटीओ देखने को मिल रहा है, सॉरी ये आपको पीटीओ देखने को मिल रहा है, ये पीएस है। तो इस तरीके से हमें चीज़ें देखने को मिलती हैं मैप में। आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी अब किस तरीके से हम सिंबल को यूज करते हैं मैप में। अब मैप के अलावा आपको दो चीज़ें और देखनी है जो कि है स्केच और प्लान। स्केच क्या होता है, आप कोई भी ड्राइंग करते हैं, अगर पेज पर आपने कोई भी ड्राइंग की, आपने एक ऑब्जर्वेशन ले लिया कि हाँ कोई चीज़ यहाँ से यहाँ तक है। मान लीजिए आप पैदल चल रहे थे, आपने देखा कि यहाँ पे स्कूल है, यहाँ पे किसी का घर है, या, या फिर यहाँ पे स्कूल है, स्कूल से हॉस्पिटल यहाँ पे है, तो आपने एक अनुमान लगा लिया, आपने एक्सपेक्ट कर लिया कि इसकी दूरी कितनी होगी, पाँच किलोमीटर होगी, यानी कि पाँच सौ मीटर होगी या फिर एक किलोमीटर होगी। तो आपने कहीं ना कहीं एक ऑब्जर्व कर लिया डिस्टेंस को। तो इससे क्या होगा, आप ये रफ ड्रॉ कर सकते हैं। आप मान लीजिए आप किसी के गांव में जाते हैं और आप देखते हैं कि जो स्कूल है वहाँ से आपको तालाब देखने को मिलता है या मंदिर देखने को मिलता है इतनी दूरी पे, यहाँ पे तालाब है, यहाँ ये मंदिर है। तो आपने देखा, आपने एक ऑब्जर्वेशन लगाई, आप पैदल चल रहे थे तो सोचा आपने कि ये एक किलोमीटर होगा, तो एक किलोमीटर होगा, तो आपने इसका रफ मैप बना दिया। आपने कोई स्केल नहीं ली, कुछ नहीं लिया, विदाउट अ स्केल आपने एक मैप बना दिया और अपने दोस्त को दे दिया कि यहाँ पे आपको यहाँ पे स्कूल देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको पॉन्ड देखने को मिलेगा। तो ये अगर आप ऐसा रफ ड्रॉ करते हैं तो उसे कहते हैं sketch map. So what is called sketch map? A rough drawing is drawn without scale and symbol is called a sketch map. हालांकि आप सिंबल यूज कर लेंगे तो बहुत अच्छा है। सो स्केच क्या होता है? आ रफ ड्राइंग होती है जो आप बनाते हैं विदाउट स्केल। सो ये आप एक ऑब्जर्व कर लेते हैं चीज़ों को, जैसे मान लीजिए आपने कहीं और जा रहे थे, ऑब्जर्व की और आपने वो मैप बना के अपने दोस्त को दे दिया कि ये चीज़ आपको ऐसे देखने को मिलेगी। So it is called sketch. अब देखते हैं प्लान। तो प्लान क्या होता है? प्लान अगर आपने किसी घर का नक्शा देखा हो, किसी घर का मैप देखा हो, तो आप देखेंगे कि उसमें कमरे जो बनाए गए हैं वो ten into twelve, ten feet into twelve feet, यहाँ पे आपको किचन जो बनाई गई है वो five feet into eight feet, कुछ इस तरीके से आपको मैप देखने को मिलेगा। और जो स्टेयर्स हैं वो इतनी चौड़ाई की हैं, इतनी इनकी हाइट है, तो ये सारी चीज़ें आपको प्लान में देखने को मिलेंगी जो कि आपको मैप में देखने को नहीं मिलती। मैप में आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को नहीं मिलती जो कि प्लान में देखने को मिलती है। हालांकि मैप में आपको अलग चीज़ें देखने को मिलेंगी जो कि आपको प्लान में देखने को नहीं मिलेंगी। तो प्लान क्या है? Plan is a drawing of small area on a large scale. A large scale map gives a lot of information, but there are certain things which we may sometimes want to know. अब क्या होता है, जब हम किसी घर का नक्शा बनाते हैं तो ये तो नहीं है कि मैप बना देंगे। मैप में तो हमें घर का नक्शा पता ही नहीं चलेगा ना कि यहाँ पे बस हमें ये पता चलेगा कि यहाँ पे घर है कोई, ये तो पता है ही नहीं कि इसके घर के अंदर जो कमरे हैं वो कितने बड़े बड़े हैं। तो इसके लिए हम क्या यूज करते हैं, इसके लिए हम यूज करते हैं प्लान। प्लान में हमें एक घर दिखाया जाएगा जिसमें कि कमरे बताए जाएंगे कि इतने बड़े कमरे हैं, ये पार्किंग लॉट है, इतना बड़ा है। तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है क्योंकि लार्ज स्केल मैप लिया जाता है। वन सेंटीमीटर इक्वल टू आपको दस मीटर यहाँ पे देखने को मिलेगा, बीस मीटर भी मिल सकता है। तो इस तरीके से आपको प्लान में चीज़ें देखने को मिलती हैं। For example the length and breadth of a room which can't be shown on a map, at that time we can refer drawing drawn to scale called a plan. अब प्लान में क्या होता है, आपको सिंबल देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन आपको क्या चीज़ देखने को मिलती है, स्केल। स्केल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्लान बना रहे हैं किसी घर का तो स्केल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको यूज करना पड़ता है। और यहाँ पे आपको थोड़ी लार्ज स्केल लेनी पड़ती है जिससे कि आप आसानी से चीज़ों को बता पाएँ कि अगर कोई कमरा है तो वो कितना बड़ा है, हॉल है तो वो कितना बड़ा है। तो ये हुआ प्लान कि किस तरीके से हम प्लान ड्रॉ करते हैं, किस तरीके से स्केच बनाते हैं। तो इसमें आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगी। तो ये हुआ हमारा चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट। यहाँ पे हमने सारी चीज़ें देख ली जो थ्री कंपोनेंट थे, डिस्टेंस, डायरेक्शन और सिंबल। हमने देखा कि मैप क्या होते हैं, कितने टाइप के मैप होते हैं, मैप का यूज क्या होता है। फिर हमने ये कंपोनेंट देखे मैप के, स्केच देखा हमने, प्लान देखा, तो ये सारी चीज़ें हमने कम्प्लीटली कवर कर ली हैं। फिर हमने क्या, उसके पहले क्या देखा था, डायरेक्शन भी में हमने क्या देखा था, कार्डियल पॉइंट क्या होते हैं, किस तरीके से हम डायरेक्शन देखते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। चलिए अब कवर करते हैं exercise. Exercise is very important for making your notes. Notes आप बनाते चलिएगा और जो एक्सरसाइज मैं सॉल्व करवा रहा हूँ उसके नोट्स आपको बनाने हैं, जिससे कि आपको फिर बाद में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। हालांकि मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि इस वीडियो को आप एक बार और देखें। ऑलमोस्ट आपको 10 से 12 घंटे बाद, आप चाहें तो एक दिन बाद भी इसे देख सकते हैं। After one day you can watch this video again, so it will be very helpful for your preparation. So what are the three components of map? First का एक क्वेश्चन पूछ रहा है, what are the three components of map. हमने देखा था क्या क्या होते हैं, direction, distance and symbol. So direction, distance and symbols are the three components of map. What are the four cardinal directions? Four cardinal directions कौन कौन सी होती है? North, south, east and west. कुछ ये इस तरीके से आपको देखने को मिलेंगी cardinal directions. What do you mean by the term the scale of a map? Scale of map से आप क्या समझते हैं? यानी कि स्केल ऑफ द मैप का मतलब होता है हम कितनी स्केल लेते हैं एक्चुअल में जो हमारी डिस्टेंस है उसके अकॉर्डिंग। तो एक सेंटीमीटर हमने लिया 10 मीटर, यानी कि ये हो गई हमारी स्केल एक सेंटीमीटर से लेके 10 मीटर तक। अगर हम एक सेंटीमीटर इक्वल टू एक किलोमीटर लेते हैं तो ये हो गई हमारी स्केल एक सेंटीमीटर इक्वल टू एक किलोमीटर, ये हमारी स्केल है। एक्चुअल में मान लीजिए किसी पॉइंट की डिस्टेंस है, कितनी दो पॉइंट की डिस्टेंस है 1 किलोमीटर, और हमें मैप में शो करना है तो हम स्केल लेंगे 1 सेंटीमीटर इक्वल टू, मान लीजिए हमने ली 500 मीटर, तो 2 सेंटीमीटर हमारा टोटल लाइन गई, इतनी दूरी गई, और इस पर अब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुंच जाएंगे तो हमारी स्केल क्या होगी, इसमें स्केल होगी 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 500 मीटर, ये हो गई हमारी scale. How are maps more helpful than a globe? Globe से ज़्यादा हेल्पफुल क्यों होते हैं मैप? ग्लोब पे हमें क्या देखने को मिलता है? कॉन्टिनेंट, कंट्रीज एंड ओशियंस, लेकिन हमें इनमें इंफॉर्मेशन अलग लेवल की देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा डिटेल देखने को नहीं मिलती जो कि हमें मैप से देखने को मिलती है। जैसे कि आप कोई सिटी देखें और आपको यहाँ पे हॉस्पिटल है, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है पार्लियामेंट हाउस देखने को मिल रहा है, मान लीजिए दिल्ली है ये, तो आपको ये सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी ग्लोब में।
तो ग्लोब जो होता है वो लेस हेल्पफुल होता है मैप से, क्योंकि maps में हम क्या है सिंबल भी यूज करते हैं जो कि हमें बहुत अच्छे तरीके से डायरेक्शन शो करते हैं कि हमें ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन है distinguish between a map and a plan. Map और प्लान में हमें डिफ्रेंशिएट करना है, तो मैप और प्लान में क्या डिफ्रेंसिएशन होते हैं। यहाँ पे हम स्केल का यूज करते हैं, यहाँ पे भी स्केल का यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो स्केल यूज करते हैं हम, ये लार्ज स्केल भी हो सकती है और स्मॉल स्केल भी हो सकती है, लेकिन प्लान में क्या है, हम लार्ज स्केल ही यूज करते हैं। फिर दूसरी चीज़ क्या कि यहाँ पे हम मैप में हम सिंबल यूज करते हैं, लेकिन प्लान में हम सिंबल यूज नहीं करते। तो ये चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं मैप में और प्लान में। तो ये आपको याद रखने कि मैप और प्लान में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है which map provides detailed information. कौन सा मैप है जो डिटेल्ड इंफॉर्मेशन हमें देता है? तो ये देता है हमें लार्ज स्केल मैप। ये हमने पहले ही देख लिया है, स्टार्टिंग में फर्स्ट पेज पे ही हमने पढ़ा था कि लार्ज स्केल मैप और स्मॉल स्केल मैप क्या होते हैं और कौन से मैप से हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है। सो हमें लार्ज स्केल मैप से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है, क्योंकि इसमें हम जो स्केल लेते हैं वो बहुत बड़ी लेते हैं। One centimetre equal to ten metre, one centimetre equal to five metre. तो ये बहुत बड़े लेवल की स्केल होती है, यानी कि कम दूरी में आपके मैप में कम दूरी में आप देख पाएंगे ज़्यादा चीज़। इसका मतलब क्या है कि आप अगर कोई लाइन ड्रॉ करते हैं, पाँच सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करते हैं, तो आपको इसमें डिटेल इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। जैसे कि आपको यहाँ पे घर मिल रहा है, यहाँ पे दूसरा घर मिल रहा है, दो ही घर आए इसमें। और अगर आप स्मॉल स्केल मैप यूज करेंगे तो क्या होगा, आपने पाँच सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ की और आप देखेंगे कि यहाँ पे घर, यहाँ पे तो घरों की कॉलोनी बनी हुई है, यहाँ पे तालाब बना हुआ है, यहाँ पे मंदिर बना हुआ है, यहाँ पे दुनिया भर की चीज़ें हैं। तो ये बहुत ज़्यादा डिटेल हो जाती है इसमें, और ये हमें लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन तो मिलती है लेकिन डिटेल्ड नहीं मिलती। यहाँ पे लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन तो मिलेगी लेकिन डिटेल्ड वन नहीं मिलेगी। और जो लार्ज स्केल मैप होते हैं उनसे हमें डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है लेकिन बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को नहीं मिलती। डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन में और लॉट्स ऑफ इन्फॉर्मेशन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो आप ये याद रखिएगा कि डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ से देखने को मिलती है, डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी लार्ज स्केल मैप में, और आपको लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी स्मॉल स्केल मैप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है how do symbols help in reading maps. Symbols किस तरीके से हेल्प करते हैं maps को रीड करने में? ये हेल्प करते हैं, जैसे मान लीजिए कोई सिंबल बना हुआ है तो इससे हमें पता है कि यहाँ पे मंदिर है, यहाँ पे ये रोड गई, यहाँ पे रेलवे लाइन गई, यहाँ पे पॉन्ड है, यहाँ पे ये रिवर है। तो इस तरीके से हमें सिंबल हेल्प करते हैं मैप को रीड करने में। ये हुआ हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कंप्लीट। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। पहला है map showing distribution of forest. जो मैप हमें फॉरेस्ट का डिस्ट्रीब्यूशन बताते हैं वो कौन से मैप कहलाते हैं? वो होते हैं हमारे थीमेटिक मैप। थीमेटिक मैप में हमें distribution of forest, rainfall map, ये हमें चीज़ें देखने को मिलती हैं। अगला है the blue colour is used for. Blue colour किसके लिए यूज किया जाता है? ये किया जाता है वाटर बॉडीज़ के लिए। अगला है a compass is used. Compass किस लिए यूज किया जाता है? To find the main direction. Direction देखने के लिए क्या यूज करते हैं? Compass. A scale is necessary. Scale क्यों नेसेसरी होती है, किसके लिए नेसेसरी होती है? स्केच तो रफ ड्रॉ होता है, सिंबल के लिए हम स्केल यूज करते नहीं है, तो किसके लिए यूज करेंगे? मैप के लिए। तो ये आप यूज करते हैं मैप के लिए, स्केल आप यूज करेंगे मैप के लिए। सो ये हुआ हमारा चैप्टर फोर्थ कंप्लीट। आपको इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। अगर फिर भी आपको कंफ्यूजन है तो आप इस वीडियो को दोबारा देखें, उसके बाद भी अगर आपको कंफ्यूजन होती है तो आप कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन करें, मैं आपकी हर एक डाउट को क्लियर कर दूंगा। So yeah that's all in this video. अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर फाइव, जिसमें कि हम चैप्टर फाइव के साथ उसकी एक्सरसाइज को भी सॉल्व करेंगे। सो, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें, एग्जाम SELECT को फॉलो करें और अपनी तैयारी को। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें।